Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए कुछ अलग Tasty मज़ेदार नया नाश्ता घर की चीज़ों से झटपट से बनाएंगे। इतना आसान है बनाना कि इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको आलू को उबालने की भी ज़रूरत नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं, तो इसमें आलू को उबालने की ज़रूरत नहीं है, तो टाइम की बचत है, गैस की बचत है। और इस रेसिपी की खासियत यह है कि ये जितनी ज़्यादा क्रिस्पी है, चटपटी, उससे ज़्यादा ये हेल्दी है, क्योंकि ये कम तेल में बनने वाली है और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। यहाँ पे देखिए मैंने एक कच्चा आलू लिया है जो मेरा बड़ा है, अगर आपका छोटा है तो आप दो ले सकते हैं। वेट नहीं, आलू हमारा मुश्किल से पचास ग्राम का है। अब हम क्या करेंगे, फटाफट आलू को छील लेंगे। तो जब तक हम आलू को छील लें, आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी किस ज़िले से देख रहे हैं, किस राज्य से देख रहे हैं और कहाँ से देख रहे हैं। और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा ताकि मैं आपको वीडियो में thank you बोल सकूँ। तो चलिए फटाफट आलू को छील लेते हैं और वॉश करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने छीलने के बाद दो से तीन पानी वॉश कर लिया और इस तरीके से पानी में डाल दिया है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ग्रेटर ले लेंगे। यहाँ पे हमने ना बहुत ज़्यादा बड़ा वाला लिया है ना बहुत ज़्यादा छोटे वाला लिया है, मीडियम छेद वाला लिया है। और इस तरीके से हम आलू को पानी के अंदर ही ग्रेट करेंगे, जिससे क्या होगा, आलू के लच्छे बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा आलू लिया है, आप दो ले सकते हैं। अगर आप आलू नहीं खाते तो आलू को स्किप कर सकते हैं, बिना आलू को भी बना सकते हैं। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो आलू को बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि डायबिटीज़ के मरीज़ के लिए आलू बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। आप इसकी जगह पे पत्ता गोभी या फूल गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको लच्छे दिखा देती हूँ। इस तरीके से हमें पतले पतले से लच्छे मिल गए हैं, जिसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगेगा। अब हम हल्के हल्के हाथों से लच्छों को तीन से चार पानी अच्छे से वॉश करेंगे और इस तरीके से निचोड़ेंगे ताकि जो लच्छे हैं वो टूटे ना हल्के हाथों से। और यहाँ पे जो पानी होगा उसको आपको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, यानी फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे पौधों में डाल सकते हैं। अगर आपके नीचे आंखों के नीचे डार्क सर्कल है तो आप वहाँ पे इसे अप्लाई कर सकते हैं शीशे में भर के। तो दस से पंद्रह दिन तक ये पानी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है अगर आप फ्रिज में रखेंगे। तो चलिए हम तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल जाए। अगर आप स्टार्च नहीं निकालेंगे, ऐसे ही बना देंगे तो नाश्ता कभी भी कुरकुरा और क्रिस्पी नहीं बनेगा। जब आप गरम गरम खाएंगे तब तो कुरकुरा रहेगा, लेकिन जैसे आप ठंडा होने के बाद खाएंगे वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है जब वो नाश्ता गरम गरम खाते हैं तब तो कुरकुरा रहता है, लेकिन ठंडा होने के बाद सॉफ्ट हो जाता है, जिसका कारण ये है कि आप आलू का स्टार्च नहीं निकालते। तो ये जो पीला पानी है जब तक सफ़ेद ना हो जाए तब तक हमें आलू को वॉश करना है। तो चलिए वॉश करके लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लिया है। तो लच्छे हमारे कितने ज़्यादा सफ़ेद हो चुके हैं और इस तरीके से खिले खिले से हैं।
अब इसको हम थोड़ा सा साइड में रख देंगे और यहाँ पे हम ले लेंगे एक बड़े साइज़ का बर्तन और उसके अंदर रखेंगे इस तरीके से छन्ना। अगर आपके पास ये वाला छन्ना ना हो तो आप इसकी जगह पे कोई भी मलमल का कपड़ा या कॉटन का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे हर किचन में मौजूद सूजी, जिसको रवा बोलते हैं, समीना बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने बारीक वाली ली है। अगर आपके पास मोटी वाली हो तो मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड कर लीजिएगा, बारीक हो जाएगी। वेट नहीं है, मुश्किल से हमारी पचास ग्राम है और नाप में एक कप है। अगर आपके पास इस तरीके से मेज़रमेंट कप नहीं है तो आप घर की कटोरी का इस्तेमाल कर लीजिएगा, लेकिन इस रेसिपी में आप मेज़रमेंट का खास ख्याल रखना। तो जितना हमने सूजी लिया था उसका हमें आधा लेना है बेसन, मोटा महीन जो भी बेसन हो आप ले सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से इस तरीके से छान लेंगे। छानने से क्या होगा कि जो हमारा सूजी और बेसन मिलेगा वो लम्स फ्री मिलेगा। और मार्केट से हम कई बार लेके आते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ होता ज़रूर है, तो छान के इस्तेमाल करने से वो भी नहीं जाता है हमारे नाश्ते में और हमारा नाश्ता अच्छा बनता है। तो देखिए इस तरीके से हम छन्ने से छान लेंगे। अपने नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए हम क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा दो चम्मच। अगर आपको चावल के आटे की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स से कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये मेरा घर का बना चावल का आटा है। अगर आपको चावल का आटा नहीं डालना चाहते तो आप इसकी जगह पे क्या डाल सकते हैं, आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आप जितना खाते हैं उतना डाल सकते हैं। फिर थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास कुटी ना हो तो आप पिसी भी ले सकते हैं। चौथाई चम्मच जीरा लेंगे और चौथाई चम्मच हम लेंगे सौंफ। दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो हमने इसके अंदर बेसन डाला है तो थोड़ा सा हम इसके अंदर हींग डालेंगे, जिससे क्या होगा, बेसन बिल्कुल भी भारी नहीं होगा और हर कोई इसे खा पाएगा। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, जिससे हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा चटपटा बनेगा, हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर, सिर्फ दो से तीन चुटकी। अगर आप ज़्यादा डाल देते तो पीलेपन की जगह पे लालपन आ जाता है, जो नाश्ते को अच्छा लुक नहीं देता है। तो टर्मरिक पाउडर बहुत ही थोड़ा डालना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे एक छोटा चम्मच ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप सरसों का तेल मत लेना, चाहे तो घी और बटर डाल देना अगर आप तेल नहीं खाते हैं तो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको मिलाएंगे।
तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि एक साथ पानी डालने की गलती नहीं करनी है, नहीं तो क्या होगा, हमारा ये घोल पतला हो जाएगा, हमें पतला नहीं चाहिए। तो सूजी और बेसन अच्छे से फूलता है, इसीलिए हम इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिलाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे और आपके हाथ ही नहीं दुखेंगे। तो यहाँ पे आप छान के लेते हैं तो वैसे भी लम्स बहुत ही कम पड़ते हैं, एक दो ही पड़ेंगे, उसको आप इस तरीके से फटाफट हटा लीजिएगा। तो हम इसमें कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो हम इसको दो से तीन मिनट का टाइम देंगे, क्योंकि सूजी हमारी बारीक वाली है और बेसन भी हमारा बारीक वाला है। अगर आपका मोटा वाला है दोनों तो आप इसकी जगह पे पाँच जगह रख लीजिएगा, पाँच मिनट रख लीजिएगा दो मिनट की जगह पे। तो चलिए इसको हम पाँच मिनट रेस्ट करने के बाद आपसे मिलते हैं, तब तक हम दूसरा काम करेंगे। तो हम इसमें कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो हम इसको कम से कम दो से तीन मिनट का टाइम देंगे ताकि सूजी और बेसन अच्छे से फूल जाए और फिर हम इसे यूज़ करेंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं होगा। तो हम हेल्दी बना रहे हैं तो हम इसको दो मिनट का टाइम देंगे, तब तक हम दूसरा काम करेंगे, इसे साइड में रख देंगे। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। पैन को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डाल देंगे। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर डालेंगे एक चुटकी हींग। बस इसको हम 10 से 15 सेकंड चटकने देंगे। जैसे ही चटक जाएगा इसमें हम छोटा चम्मच डालेंगे ज़ीरा, अगर बड़ा चम्मच है तो आधा चम्मच डालना, आधा चम्मच डालेंगे सौंफ। दोनों को हम 10 से 15 सेकंड चटका लेंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब ये अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें हम एक चम्मच डालेंगे धुली हुई उड़द की दाल, जिसको मैंने भिगो कर नहीं लिया है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि दाल को कैसे यूज़ करना है, तो दाल को आप कपड़े से अच्छे से पोंछ लीजिए, भिगोने की ज़रूरत नहीं है। अब दाल को हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे। अगर आपके पास धुली हुई उड़द की दाल ना हो तो आप इसकी जगह पे चने की दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मूंगफली भी ले सकते हैं कच्ची। तो यहाँ पे देखिए दाल हमारी अच्छे से भुन गई है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तब इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल देंगे, जिसको हम इस तरीके से लंबा लंबा कट कर लिए हैं। अगर आपका बड़ा है तो आप सिर्फ आधा लेना। प्याज को हम हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक पका लेंगे। यहाँ पे प्याज को हमें काला या ब्राउन नहीं करना है और ना ही लाल करना है। जैसे ही प्याज का कच्चापन निकल जाएगा हम इसमें एक इंच का अदरक डालेंगे, जिसको अच्छे से वॉश करके छिलका निकाल लिया है। एक साबुत खड़ी लाल मिर्च, जिसको इस तरीके से दो टुकड़ों में कट कर लिया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन कलियाँ लहसुन की। तो मेरी छोटी छोटी है तो मैंने तीन डाला है, अगर आपकी बड़ी है तो आप सिर्फ दो डालना। अगर आप लहसुन अदरक नहीं खाते तो हटा सकते हैं, इसके बिना भी इस रेसिपी को बनाया जा सकता है डियर। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं, अदरक और लहसुन का भी कच्चापन निकल चुका है। तब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर।
तो यहाँ पे देखिए मैंने लाल टमाटर का इस्तेमाल किया, एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, जिसके ना मैंने बीज निकाले हैं, ना ही जूस निकाला है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला चुटकी भर, और चुटकी भर हम इसमें भुने हुए ज़ीरे का पाउडर भी डाल देंगे, जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे टमाटर को हमें 10 से 15 सेकंड अच्छे से हाई फ्लेम पे भून लेना है, ताकि टमाटर में स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए और इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा स्मोकी सा। तो यहाँ पे आपको ख्याल रखना है कि टमाटर को हमें गलाना नहीं है, तो इसीलिए हम चीज़ों को कवर नहीं करेंगे। यहाँ पे प्याज और टमाटर को हम ऐसे ही खुले ही 10 से 15 सेकंड हाई फ्लेम पे पकाएंगे। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे क्या, आइए आपको बता देते हैं, इमली। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक चम्मच इमली को इस तरीके से डाल दिया है इसके अंदर। तो अगर आपके पास इमली ना हो तो आप इसकी जगह पे क्या डाल सकते हैं, आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन इमली डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो हो सके तो इमली का जुगाड़ कर लीजिएगा कहीं से, अगर ना मिले तो ही आप इसमें नींबू का रस डालिएगा। तो यहाँ पे अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और डाल देंगे क्योंकि कम लग रहा है। और अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है बेसन को चेक कर लेते हैं। बेसन वाले घोल को 5 मिनट हो चुका है रेस्ट पे रखे हुए। तो फ्रेंड 5 मिनट हो चुका है बेसन को रेस्ट पे रखे हुए। ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल अच्छे से सूजी और बेसन फूल गया है, इस तरीके से गाढ़ा हो गया है। अब इसके अंदर हम क्या ऐड करेंगे, अपने आलू के लच्छे। तो यहाँ पे देखिए आलू के लच्छों को मैंने ऐड कर दिया है। फिर इसके बाद हम ये चम्मच हटा देंगे, तो दूसरा चम्मच ले लेंगे ताकि हमें चलाने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए चम्मच को मैंने ले लिया है। अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर, जिसके मैंने बीज और जूस निकाल लिए हैं। टमाटर डालने से ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा जूसी बनेगा। लाल टमाटर लेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। अब इसमें ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे। आप चाहे तो पुदीना भी डाल सकते हैं अगर आपके पास हरा धनिया ना हो। हरा धनिया आपको अच्छे से मोटा मोटा कट करके डालना है, जिससे लुक बहुत सुंदर आएगा। फिर इसके बाद हम इसमें एक ग्रीन चिली डालेंगे, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं डियर। फिर इसके बाद मैंने लिया है गाजर, जो मैंने एक चम्मच गाजर को ग्रेट करके लिया है। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं है, तो आप इस तरीके से नाश्ते में डाल के उन्हें खिला सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है जो वेजिटेबल मैं डाल रही हूँ वही आपको डालना है, जो आपके घर में अवेलेबल हो आप वही डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च, जो हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। ग्रीन वाला लिया है, आप चाहें तो येलो और रेड वाला भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, अगर खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा, इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा। फिर इसके बाद हम इन्हें एक इंच के अदरक को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। और अब इसके बाद हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे आप चाहें तो इसे सिर्फ आलू से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसके अंदर वेजिटेबल इसलिए डाल दिया ताकि ये नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाए। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल के नाम से ही भागते हैं, तो कोई कहता है हम शिमला मिर्च नहीं खाएंगे, तो कोई कहता है कि हमें टमाटर नहीं खाना, लेकिन आप जो वेजिटेबल बच्चों को खिलाना चाहते हैं इस नाश्ते में छुपा के खिला देंगे तो वो खुशी खुशी खा लेंगे। तो यहाँ पे अब हम इसको दो मिनट का टाइम देंगे क्योंकि हमने जो सब्जियाँ डाली वो अपना पानी छोड़ दे। तो यहाँ पे हम चलिए इसको साइड में रख देते हैं, तब तक हम इसको चेक कर लेते हैं। जो हमने पहले बना के रखा था वो ठंडा हो गया होगा। तो यहाँ पे देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छुपा लें, हल्का सा गुनगुना होगा तो चलेगा। अब हम ले लेंगे सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार, ना बड़ा वाला ना मीडियम वाला, सबसे छोटा वाला लेना है और उसके अंदर इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, जिसको हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। आप चाहें तो साबुत भी डाल सकते हैं। फिर इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, एक से दो चम्मच, जिससे क्या होगा कि इसे हमें पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि ज़्यादा पानी नहीं इस्तेमाल करना है और इसे हम बिल्कुल अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए पेस्ट बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, अच्छे से पिस जाता है। यहाँ पे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अब आप चाहें तो इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जिससे क्या होगा इसका लुक भी बढ़ जाएगा, टेस्ट भी बढ़ जाएगा और इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने ट्रांसफ़र कर लिया। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डाल देंगे ताकि जो जार में लगा हुआ है वो भी निकल जाए, बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। और अब हम क्या करेंगे, तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। तो देखिए जीरा डाला है, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे राई। अब इसको हम 10 से 15 सेकंड चटकने देंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जैसे ये चटक जाएगी हम इसमें एक चुटकी हींग डाल देंगे। हींग को भी 10 से 15 सेकंड चटका लेंगे और इस तरीके से ऐड कर देंगे। ये देखिए तड़का लगने के बाद जो इसका टेस्ट है वो भी बढ़ गया है, लुक भी बढ़ गया है और इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ गई है। 10 से 15 दिन तक ये चटनी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप चाहे तो इसे फ्रिज में स्टोर कीजिए, चाहे तो किचन में कहीं भी स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। और इस चटनी के साथ आप कोई भी नाश्ता सर्व करेंगे उसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो चलिए चटनी को साइड में रख देते हैं। अगर आपको चटनी की रेसिपी ज़रा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, बाद में आप भूल जाते हैं। और मेरी मेहनत को एक लाइक देकर आप मुझे प्रोत्साहन दे सकते हैं और नई रेसिपी बनाने के लिए डियर। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो वेजिटेबल थी जो हमने इसके अंदर डाली थी उसने जितना पानी छोड़ना था छोड़ दिया है और इस तरीके से देखिए हल्का सा ये हो गया है, लेकिन मुझे अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसको मैं हल्का सा वापस से मिला लूँगी। यहाँ पे देखिए सब्जियाँ हमारी बिल्कुल अच्छे से मिल गई हैं, सारा फ्लेवर आपस में समा गया है और जो मसाले हमने डाले थे वो भी इसके अंदर हो गए हैं। यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मैंने गाढ़ा नहीं रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए पैन को मैंने गरम कर लिया है। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, सिर्फ एक छोटा चम्मच। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे ज़ीरा।
थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे राई। राई होती है बारीक वाली, सरसों होती है मोटी वाली। राई डालने से पहले हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे क्योंकि राई बहुत जल्दी उछलती है। अब इस तरीके से अपना मिश्रण डाल देंगे सारा का सारा। और मिश्रण डालने के बाद अब हम चम्मच का इस्तेमाल करेंगे और चम्मच से हम इसको अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसको पकाने में बहुत ही कम टाइम का यूज़ होगा, क्योंकि हमारा जो बैटर होता है सूजी और बेसन का, ये बहुत जल्दी कुक होता है। इसीलिए जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा और कंटिन्यू चलाते हुए इसे पकाइएगा। आप देखेंगे जब हमने शुरुआत में डाला था तो ये थोड़ा सा गाढ़ा था, सॉरी लिक्विड था। अब ये 10 सेकंड के बाद ही गाढ़ा होना शुरू हो गया है। यहाँ पे हमें इसको सिर्फ 50% तक पकाना है, पूरा 100% तक नहीं पकाना है। तो यहाँ पे मैं लकड़ी वाला चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे क्या होगा हमारी वेजिटेबल टूटेंगी नहीं। अगर आपके पास लकड़ी वाला चम्मच ना हो तो आप इसकी जगह पे कोई भी हल्का चम्मच ले सकते हैं, छोटा चम्मच, जिससे आप इसको चलाएंगे तो लच्छे आलू के टूटेंगे नहीं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। मुश्किल से 1 से 2 मिनट का टाइम लगेगा, तो इसीलिए कंटिन्यू चलाते हुए इसे पकाइए। और जो बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए ताकि ये जले ना नीचे से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है और इस तरीके से ये जब सिमटने लगे, बिल्कुल अच्छे से इकट्ठा होने लगे, तो समझ जाइए ये कुक होना शुरू हो गया है। तो टोटल इसको बनाने में 3 से 4 मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि बेसन और सूजी बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। अगर आपने हलवा बनाया होगा तो आपको पता होगा कि हलवा मुश्किल से 5 मिनट में बन जाता है। ये देखिए, अगर आपको सूजी के हलवे की रेसिपी चाहिए जिसे हम एक बर्तन में बनाएं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मैं बिना आपको चाशनी बनाए सूजी का बिल्कुल दानेदार हलवा बना के दिखाऊंगी, जिसे आप किसी मेहमान को खिलाएंगे तो मेहमान आपसे रेसिपी पूछे बिना नहीं जाएंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से हमारा पूरा मिश्रण हो गया है रेडी। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका भी बताऊंगी, कैसे आपको चेक करना है कि ये कुक हुआ है या नहीं 50%। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा जल रहा है, थोड़ा सा ले लीजिए, जल रहा है आराम से लीजिए और इस तरीके से गोला बनाइए। अगर गोले में क्रैक नहीं आ रहे तो समझ जाइए हो गया है। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल अच्छे से पैन छोड़ने लगा, इस तरीके से इकट्ठा हो गया। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। इस तरीके से आपको लेना है थोड़ा सा मिश्रण और इसका गोला बनाना है। और गोला अगर बिल्कुल अच्छे से स्मूथ सा बनना है, उसमें क्रैक नहीं आ रहे तो समझ जाइए कुक हो गया है। अगर गोले में क्रैक आ रहा है तो आपको थोड़ा सा और पकाना है। तो ये हो गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल के हल्का सा ठंडा करने के बाद इस्तेमाल करेंगे। काफ़ी ज़्यादा जल रहा है, अगर अभी इस्तेमाल करेंगे तो आपके हाथ जल जाएंगे। तो चलिए इसको ठंडा करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छू पा रहे हैं, हल्का सा गुनगुना है। थोड़ा सा अपनी हथेलियों पे ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना, और इस तरीके से हम इसको 10 से 15 सेकंड मस लेंगे। मसलने से दो फ़ायदे होंगे, एक तो ये बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाएगा और दूसरा हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे शेप का बनेगा, शेप बहुत ही प्यारा आएगा। और तीसरा फ़ायदा ये है कि नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा।
तो हल्का सा जब गर्म होगा तभी आप इसको मसलेंगे, तभी सारा जो मिश्रण है आपस में अच्छे से सिमट जाएगा। अगर ठंडा होने के बाद मसलेंगे तो वो बिखरावपन ज़रूर आएगा क्योंकि इसके अंदर सूजी है। तो यहाँ पे देखिए 10 से 15 सेकंड अच्छे से मसल लिया है। बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है जब वो नाश्ता बनाते हैं तब गरम गरम खाते हैं तब तक कुरकुरा रहता है, लेकिन जैसे ठंडा हो जाता है सॉफ्ट हो जाता है, जिसका कारण ये है कि आप इसको मसलते नहीं हैं। तो थोड़ा सा हथेली पे ऑयल लगा लेंगे। आप, आप इसे किसी भी शेप का बना सकते हैं। देखिए आप इसको इस तरीके से गोल बना सकते हैं, आप इस तरीके से इसको फोर एंगल में कर सकते हैं, या फिर आप इसको इस तरीके से भी बना सकते हैं, कटलेट के शेप दे सकते हैं। तो मैं कैसे बनाऊंगी, मेरा फेवरेट शेप कौन सा है वो मैं आपको बताऊंगी। तो नींबू के आकार का मिश्रण लेंगे और इसको पहले हम इस तरीके से गोल कर लेंगे। फिर गोल करने के बाद इस तरीके से हल्का सा प्रेशर देते हुए चपटा कर लेंगे और चपटा करने के बाद इसको हम इस तरीके से साइडों से हल्का हल्का सा इस तरीके से शेप दे देंगे परफेक्ट। अब हम फिंगर वाली उंगली को इसके अंदर इस तरीके से करेंगे और इसको हम इस तरीके से वड़े का शेप देंगे। ये देखिए कितना सुंदर सा शेप आ गया है। तो ज़रूरी नहीं कि आप इसे ऐसे ही बनाएं, आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो चलिए दूसरा भी बना के दिखा देते हैं। इस तरीके से आपको गोला बनाना है। गोला जब बन जाए तो इसको चपटा कर लीजिए और चपटा करने के बाद हल्का हल्का सा इस तरीके से गोल घुमा लीजिए, जिससे क्या होगा परफेक्ट शेप आ जाएगा। और फिर इसके बाद आपको सबसे छोटी वाली उंगली इसके अंदर प्रेस करनी है इस तरीके से, और यहाँ पे पीछे से भी कर लीजिएगा ताकि दोनों तरफ से बढ़िया सा शेप आ जाए। ये देखिए कितना प्यारा सा बन गया है। तो दो मैंने रेडी कर लिए हैं, इसी तरीके से मैं बाकी बनाऊंगी। आप इस तरीके से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं, पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। फटाफट निकालिए और पाँच मिनट में इसको बना के फैमिली वालों को दे दीजिए। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने बना लिए हैं, देख लीजिए कितने ज़्यादा देखने में क्यूट लग रहे हैं। आप इस तरीके से बना के इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं। यहाँ पे तेल को हमें बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। यहाँ पे ख्याल ये रखना है जब तेल एक बार गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस नाश्ते को मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, क्योंकि ये सूजी का नाश्ता है, अगर हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो फट जाएगा, फिर आप लोग बोलेंगे कि फट गया सारा बना नहीं। तो जो टिप एंड ट्रिक देते हैं उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इस तरीके से चेक करेंगे, हथेली को ऊपर रखेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब एक बार तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से अपने नाश्ते को डालेंगे। यहाँ पे दूसरी टिप ये है कि डालते ही तुरंत इसको चलाने की गलती नहीं करनी है, इसको आपको पकने देना है दो मिनट के लिए, फिर इसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे पकाते हैं तो ये ऑयली बनते हैं, और अगर हाई फ्लेम पे पकाते हैं तो ऊपर से तो कुरकुरा हो जाएगा लेकिन अंदर से खस्ता नहीं बनेगा। इसीलिए इसे मीडियम फ्लेम पे बनाना है और एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे और आप इसके सामने समोसा कचौड़ी को भूल जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, लाइट वेट है क्योंकि ये सूजी और बेसन से बना है। तो चलिए दो मिनट के बाद आपको दिखाते हैं इसको हम कैसे पलटना है। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको पलटने के लिए हम या फिर नाइफ़ ले लेंगे या फिर चम्मच का पीछे वाला भाग लेंगे और इस तरीके से इसको टर्न करेंगे, क्योंकि एक साइड अभी ये सॉफ्ट है अगर आप इसको भारी चीज़ से चला देते हैं तो टूटने का डर है। ये देखिए कितना प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है एक साइड में। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगता है क्योंकि सूजी और बेसन अच्छे से कुक हुआ है, यानी हमने पका के डाला है। और दूसरी बात, जो हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है उससे ये कुरकुरा होने के साथ साथ बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है। चावल का जो आटा होता है वो इसके अंदर ऑयल जाने से रोकता है और ये लंबे समय तक क्रिस्पी और कुरकुरा रहता है। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो, आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है, दूसरे साइड से बिल्कुल अच्छे से डन हो गए। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है। यहाँ पे अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसको 10 सेकंड अलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे क्योंकि अंदर से कुक हो चुके हैं। देख सकते हैं इसका रिजल्ट कितना अच्छा आया है। अगर आप बाहर से समोसा मंगाते हैं तो वो महंगे भी पड़ते हैं और समोसा खाने के बाद आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है क्योंकि ये मैदे से बना है। तो समोसे को भूल जाइए, कचौड़ी को भूल जाइए, इस नाश्ते को ट्राई कीजिए, आप इसके दीवाने हो जाएंगे। देख लीजिए कितना प्यारा सा कलर आया है। अब यहाँ पे हम इस तरीके से ऑयल को निकाल लेंगे ताकि जो छन्ने में रखेंगे ऑयल निकल जाएगा। फिर इस तरीके से हम इसको प्लेट में डाल लेंगे। ये देखिए दोबारा बनाने के लिए हमें तेल को फिर से अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक आपका तेल गर्म नहीं होगा आपको नहीं डालना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम अपना बाकी बचा भी नाश्ता बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा तेल मीडियम फ्लेम पे ही है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाया है। तो चलिए इसको बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। यहाँ पे देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में उससे ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना मज़ेदार बना है, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। यहाँ पे देखिए आलू के लच्छे कितने अच्छे से दिख रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा मुंह में मेल्ट होने वाला नाश्ता बना है। बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इस चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही लेवल का है। आप एक बार इस नाश्ते को इस चटनी के साथ एंजॉय कर लेंगे तो जब भी नाश्ता बनाएंगे चटनी ज़रूर बनाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये मेरा घर का बना केचप है और ये बहुत ही आसान तरीके से आप बना के पूरे साल स्टोर कर सकते हैं। बच्चों को केचप के साथ बहुत ज़्यादा पसंद होता है तो आप उन्हें केचप के साथ दे सकते हैं। अगर आप एंजॉय कर रहे हैं तो इस चटनी के साथ एंजॉय कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर है और 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी चटनी ख़राब नहीं होती है। तो फ्रेंड ये देखिए नाश्ता जितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है उससे ज़्यादा देखिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं बना है। इस तरीके से हथेली में प्रेस कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ऑयल नहीं नज़र आ रहा है क्योंकि हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। इस कुरकुरे से नाश्ते को आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे रेसिपी या चटनी तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक जरूर दीजिएगा और मेरी मेहनत को सफल करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye and take care.